बालों की हर समस्या को ये ख़त्म कर देगा जड़ से। ये देखिए, ये एक जेली टाइप है, आप देख सकते हैं। तो किस तरह से बनाना है, किस तरह से अप्लाई करना है, इस वीडियो को एंड तक देखिएगा।
Hello everyone, welcome back to my channel और मैं हूं आपकी दोस्त सुनीता। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसा आयुर्वेदिक नुस्खा लेकर आई हूं, एक ऐसी जेली टाइप चीज लेकर आई हूं जो कि आपके बालों को एक नहीं बल्कि जितनी भी प्रॉब्लम है सबको खत्म कर देगी। तो दोस्तों मुझे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि हमारे बच्चों की एज 10 साल की है, 11 साल की है, उनके बाल सफेद होना शुरू हो गए हैं, गिरना शुरू हो गए हैं, उनके बालों में डेंड्रफ है। तो आप आराम से इस Remedy को अपने बच्चों के बालों के ऊपर भी यूज कर सकते हैं क्योंकि इसमें कोई केमिकल नहीं है, आयुर्वेदिक नुस्खा है जो आराम से आप इसको यूज कर सकते हो। और मैं आपको यहाँ पे एक बात कहना चाहूंगी कि अगर इतनी छोटी उम्र में आपके बच्चों के बालों में ये प्रॉब्लम आ रही है तो प्लीज उनकी डाइट का ध्यान दीजिए, उनका ब्लड टेस्ट करवाइए कि कौन सी कमी है जिनके कारण इतनी छोटी उम्र में उनके बाल सफेद होना शुरू हो गए हैं। अगर आप इन बातों का ध्यान रखोगे और Remedy को यूज करोगे, होम रेमडीज को जो यूज करोगे, तभी आपको उसका रिजल्ट ज्यादा देखने को मिलेगा। दोस्तों हमेशा मैं आपसे यही कहती हूँ कि अपनी स्किन का और अपने बालों का अच्छी तरह से ध्यान रखना है अगर आपने, तो अपनी डाइट का अच्छे से ध्यान दीजिए। इंटरनली और एक्सटर्नली अगर आप दोनों बातों का ध्यान देते हैं तभी आपकी स्किन और आपके बाल लंबे समय तक अच्छे रहते हैं। तो इसलिए अपनी डाइट के ऊपर अच्छे से ध्यान दीजिए। तो चलिए बातें बहुत होगी, आज के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। आज का वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को एंड तक देखिएगा कि इस Remedy को किस तरह से बनाना है, किस तरह से यूज करना है, कितनी देर तक इसको स्टोर करके आप रख सकते हैं। पूरा देखोगे तभी आपको इससे पूरा फायदा हो सकेगा। तो चलिए बिना देर के हुए वीडियो को भी शुरू कर लेते हैं दोस्तों। पर वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह अगर आप मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ये बिल्कुल फ्री है, सब्सक्राइब के कोई पैसे नहीं लगते हैं, तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा वीडियो को। लाइक करने से मुझे मिलता है मोटिवेशन आपके साथ और भी अच्छे अच्छे वीडियो शेयर करने का, और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी आप कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर के वीडियो को करते हैं शुरू।
तो दोस्तों इस Remedy को बनाने के लिए आपको ये सारे हर्ब्स चाहिए। इस Remedy को बनाकर भी 20 दिन के लिए आप स्टोर करके रख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको चाहिए लोहे की कढ़ाई। लोहे की कढ़ाई के लेने के बाद आपको लेने हैं इसमें 2 टेबलस्पून रीठा पाउडर के। तो दोस्तों ये मैं आपको साथ साथ दिखा रही हूँ कि मैं कौन सा यूज़ कर रही हूँ, आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कीजिए। उसके बाद आपको लेना है 2 टेबलस्पून आंवला के। तो यहाँ पे मैं जो है ड्राई साबुत आंवला ले रही हूँ, आप इसका पाउडर बनाकर भी ले सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा, अच्छी तरह से समझिएगा, यूज़ कीजिएगा, आपको फ़ायदा होगा। 2 टेबलस्पून ही यहाँ पे मैं ले रही हूँ ब्रह्मी के। तो ब्रह्मी के पीछे लिखा होता है, आप पढ़ लीजिएगा, ये 100 साल पुराना नुस्खा है जो कि बालों की हर तरह की प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगा। आयुर्वेदिक नुस्खा है, पीछे लिखा होता है, आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद आपको लेने हैं 2 टेबलस्पून यहाँ पे शिकाकाई पाउडर के, मैं आपको दिखा रही हूँ दोस्तों।
ये जो चीज़ें हैं सारी ही आयुर्वेदिक है, आपके बालों की हर तरह की प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाली है। पर इसको बनाने का, यूज़ करने का तरीका आप, मैं बार बार कह रही हूँ, प्लीज़ ध्यान से देखिएगा। दो टेबलस्पून डाले हैं नीम पाउडर के। नीम पाउडर इसलिए डाला है क्योंकि सर्दियां हैं, विंटर है, विंटर में डैंड्रफ हो जाती है, तो ये आपकी उस प्रॉब्लम को भी सॉल्व कर देगा, क्योंकि सर्दियों में हम बहुत सारे पैक अपने सिर के ऊपर नहीं यूज़ कर सकते हैं। दो टेबलस्पून यहाँ पे मैंने डाले हैं चाय पत्ती के, उसको मैंने ब्लेंडर में अच्छी तरह से पीस लिया था। चार टेबलस्पून यहाँ पे मैंने डाले, डाले हैं मेहंदी के। मेहंदी आप स्किप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, पर ये आपको कलर बहुत अच्छा देगी। उसके बाद इसमें मैंने दो टेबलस्पून कलौंजी के भी डाले हैं, कलौंजी पाउडर के, जो मिस हो गए दोस्तों कलौंजी पाउडर। और उसके बाद बिल्कुल इसको medium, low to medium flame पर आपको इसको रोस्ट कर लेना है, बिल्कुल काला नहीं करना है। देखिए इस तरह का कलर आपको करना है जिस तरह का मैं आपको दिखा रही हूँ। आपको 10 मिनट आराम से रोस्ट करते हुए लग जाएंगे। बिल्कुल लो फ्लेम पर कीजिएगा ताकि ये जले नहीं। तो इस मिक्सर में आपको डालना है डेढ़ लीटर पानी का, और उसके बाद इसमें आपको डालना है पाँच टेबल स्पून फ्लैक्सीड के, जाने के अलसी के। अलसी में होता है ओमेगा थ्री फैटी एसिड, ये आपके बालों की हर तरह की प्रॉब्लम को सॉल्व करने में हेल्प करता है। तो 10 से 15 मिनट तक आप इस मिक्सर को बनाइएगा, पकाइएगा लो टू मीडियम फ्लेम पर। तो आपका ये जो मिक्सर है ये एक जेली की फॉर्म में आना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि जो फ्लैक्सीड है उससे जेल बनती है। तो आपको क्या करना है, देखिए इतना मैंने इसको कर लिया है। जब इसको गिराऊंगी तो एक एक ड्रॉप ये गिर रहा है। जब ये ठंडा होगा थोड़ा सा ये जेली टाइप और भी बन जाएगा। तो इसको आप 10 मिनट के लिए ठंडा होने दें। 10 मिनट के लिए के बाद आपको इन इसको छान लेना है। तो दोस्तों अगर आपको बहुत ज़्यादा जेली टाइप चाहिए तो आप इसमें फ्लैक्स सीड की मात्रा ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा है लड़कों के लिए, क्योंकि वो अपने बालों को रोज़ ही वॉश करते हैं। तो वॉश करने से पहले अगर आप इसको लगा लोगे, 10 से 15 मिनट पहले लगा लोगे, तो आपके बालों की प्रॉब्लम हमेशा के लिए चली जाएगी। आप इसको अपनी दाढ़ी के ऊपर, आईब्रो के अगर आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं, पतले हैं आईब्रो, तो उसके ऊपर भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग आपको रिज़ल्ट मिलेगा। तो इसके बाद आपको क्या करना है, इसको छान लेना है। ये जो छान कर हमने रखा है इसको फेंकना नहीं है, इसको आप मिक्सी में चलाकर मिक्स कीजिए, इसमें थोड़ी सी मेहंदी ऐड कीजिए और लगा लीजिए, आपके बालों का काला कलर आएगा। उसके बाद ये जो चीज़ है इसको आप 20 दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हैं फ्रिज में। तो इसको यूज़ किस तरह से करना है, जैसे कि अगर आपके बाल छोटी उम्र में सफ़ेद हो रहे हैं तो बालों को पहले आप वॉश कर लीजिए। वॉश करने के अगले दिन आपको इसको अपनी रूट्स में अच्छी तरह से अप्लाई करना है और फिर बिना शैम्पू के अपने बालों को वॉश करना है। हफ्ते में 2 से 3 बार आप इसको यूज़ कीजिए।
अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा सफ़ेद है, मेहंदी डाई का यूज़ कर रहे हैं, तो आप इस मिक्सर में जो है मेहंदी को ऐड करके अपने बालों पर वीक में बस एक बार लगाइए और वीक में दो बार आप इस पेस्ट को लगाएंगे, बिना मेहंदी के ऐसे ही लगाएंगे तो आपके बाल आप देखोगे कि जड़ से काला आना शुरू हो जाएंगे, बालों में बहुत अच्छा सा सुधार आएगा, बालों की हर तरह की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। बिलीव मी, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा।